Hello all of you, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि हमें Meraki ऐप का यूज़ कैसे करना है। तो सबसे पहले हमें, क्योंकि इस ऐप को पहले डाउनलोड करना होगा, प्ले स्टोर से हम डाउनलोड करेंगे। जब आप सर्च करेंगे Meraki ऐप तब आपको थर्ड नंबर पे ऐप शो हो जाएगा। और आ, मेरे पास ये डाउनलोडेड है तो मैं इसे ओपन करता हूँ, आप इसे डाउनलोड कर लीजिए। फिर यहाँ पर आपसे पूछेगा कि आपको ईमेल आईडी डालनी है, ठीक है, कनेक्ट विद ईमेल आईडी। अगर आपके पास ईमेल आईडी नहीं है तो आप ईमेल आईडी क्रिएट कर लीजिए और फिर ईमेल आईडी के थ्रू यहाँ पर लॉगिन कीजिए। स्किप लॉगिन को नहीं करना है, हमें ईमेल आईडी का ही यूज़ करना है। तो यहाँ पर हम कनेक्ट विद ईमेल आईडी करते हैं। उसके बाद ये आपसे पूछेगा कि आप कौन सी लैंग्वेज में पढ़ना चाहते हैं, ठीक है। तो आपको वहाँ से लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है, इंग्लिश या हिंदी, ठीक है। उसके बाद में फिर आ, हमें ये इंटरफेस दिखेगा। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर आपको चार स्क्रीन्स दिख रहे होंगे, होम, कोर्स, मेंटर और प्ले। इस इस आ, अभी इस वीडियो में मैं आपको होम के बारे में ही बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लीजिए आपको कौन सी लैंग्वेज में स्टडी करनी है, ठीक है। यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज किया आपने, आपके पास अपकमिंग क्लासेस के सारी डिटेल्स यहाँ पर आ चुकी है। अब आपको क्या करना है, अगर आपने इनरोल की होगी किसी क्लास को तो इनरोल ओनली इनरोल्ड पर क्लिक करेंगे तो इससे आपको क्या होगा, जिन क्लासेस पर आपने इनरोल किया है वो शो होंगी। और आ, अब यहाँ पर हम देखते हैं, अगर हमें कोई वर्कशॉप अटेंड करनी है जिसे हमें डाटा टाइप्स की अटेंड करनी है, ठीक है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखेंगे कि वर्कशॉप जो है इंग्लिश में होने वाली है और इसके बारे में सारी चीज़ें डिटेल्स दे रखी है कि यहाँ पर मेंटर कौन है, ऋषिका काबरा, डेट दे रखी है फिफ्टींथ ऑफ मई और टाइमिंग दे रखा है, ठीक है। और फिर आपको क्या करना है, इनरोल टू क्लास पर क्लिक करना है। तो इससे क्या होगा, आपकी क्लास जो है वो इनरोल हो जाएगी। अब यहाँ से join the class start starts in one hour, okay. ये बता रहा है कि जब भी क्लास स्टार्ट कैसे होगी, क्या होगा। तो uh, आपको क्या करना है अब, क्योंकि इस लिंक को आपको फाइंड करना होगा, तो हम मैं यहाँ पर बता देता हूँ। जैसे आप इनरोल पर क्लिक करते हैं, आपको uh, एक नोटिफिकेशन जाता है जीमेल पर या फिर आप कैलेंडर पर देख सकते हैं जाके। यहाँ पर uh, आप देखिए, thanks for regist thanks for registering in class, ऐसा आपको शो हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आप रजिस्टरिंग the class. तो अब हमें क्या करना है, यहाँ से आ, मैं बताता हूँ, वन मिनट। हाँ हाँ, तो यहाँ पर आप कंपोज के नीचे एक ऑप्शन आता है मीट का, आपको उस मीट पर क्लिक करना है। तो इससे क्या होगा, आपको जो आपने क्लास इनरोल की हुई है वो यहाँ पर शो होती है। अगर वो यहाँ पर शो नहीं होती है तो आ, आपको नॉर्मली कुछ नहीं करना है।
एक कैलेंडर ऐप आता है, वो ऐप डाउनलोड कर लीजिए। उस ऐप को डाउनलोड करने के बाद में ये जो आपने क्लास इनरोल की होगी वो क्लास आपको यहाँ पर शो हो जाएगी। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं कि जो मैंने क्लास फोर्थ डाटा टाइप्स वाली की थी वो यहाँ पर मुझे शो हो रही है और मैं यहाँ पर क्लिक करके ईज़िली उस क्लास को यहाँ से अटेंड कर सकता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर इतने बच्चे जो है वो अटेंड ऑलरेडी कर चुके हैं, इनके पास ऑलरेडी एक्सेस है। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप क्लास में जा सकते हैं। जैसे कि मैंने क्लिक किया है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, तो आप इस तरह से क्लास को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो अभी फ़िलहाल हम इसे ज्वाइन नहीं कर रहे हैं। तो बेसिकली इस तरह से हम क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। और बाकी की जो तीन स्क्रीन्स आपके सामने शो हो रही है वो तीन स्क्रीन स्क्रीन्स के बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। Thank you.